हadas है गाईज, तो कैसे हो आप लोग। तो आज मैं बात करूंगा Marvel से लिटे काफी कमाल के अपडीट के बारे मैं वात करूंगा Blade से लिटे अपडेट के बारे मैं वीडियो को पूर दीखीगा अपडेट भूद ही जाद अच्छी है तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं Blade से लेटे अफडेट के बारे में आप सभी जानतें कि Blade Future की upcoming MCU की मूवी है जिसमें कि हमें काफी सारी vampire पिशास देखने को मिलने वाले हैं और ये Marvel की काफी unexpected movie होगी क्योंकि MCU में भी तक vampire से introduction नहीं करा गया और Blade येक ऐसी पहली movie होगी जिसमें कि हमें काफी सारी vampire देखने को मिलेंगे अब आपके लिए खुशकबरी ये है कि इस movie में आपको एक और इंडियन character देखने को मिलेगा चुकि इस तरीकी से दिखता है ये एक bug पहनता है यानि कि ये सरदार जी वाला character है और देन काफी जादा इन में strength है speed भी है और intelligent भी है इनकी story थोड़ी सी मैं आपको बता दू कि इनकी family को vampires ने मार दिया था पर फिर finally आगे जाके ये group को join करते हैं और एक vampire hunter बनते हैं और finally जिस vampire ने इनकी family को मारा था वो उसको खतम कर देते हैं इनकी मुलाका दूती blade से फिर इनका आगे feature में team up बनता है और आगे story comic book में बहुत अच्छी तरीके से दिखाई गई है तो ये character आपको देखने को मिलेगा अब casting क्या होगी कुछ भी update नहीं है देन अभी हाली में दूसरा update आया है blade से related वी कि blade की अभी हाली में meeting हुई थी online जिसमें की Kevin Feige ने जॉइन करा था जिसमें की character के बारे में चड़चा हुई थी कि अभी casting पर focus करा जा रहा कि कौन-कौन से character हुँगे दैनों इसी के साथ Spider-Man 9 भी होंगा इक कौन सा पार्ट नजर आया है और finally हमें Dr. Stan 2 में देखने को मिलेंगी और finally confirm यह हुआ कि Toby Andrew और John Watt Tino ही मिलकर थेटर में movie देखके है थे पहले ही दिन open night में और reaction देखना चाहते थे कैसे है audience reaction दैनोंसी के साथ Scarlett Johnson फाइनली return हो रहे है MCU में as a producer और future में update ही आ रहे हैं कि वो Black Widow 2 को produce करेंगी अब यह तो rumor है देखते हैं क्या होता है in future दैनोंसी के साथ fans ने finally 50,000 लोगों ने signature करे हैं petition करे हैं कि T'Challa character को recast करा जाए Black Panther 2 में दैन आप चाहते हो तो मुझे comment शक्रेश में ज़रूर बताना क्या Black Panther cast होना चाहिए या नहीं दैनोंसी के साथ Doza Cat जोकी बहुत ही अच्छी Hollywood singer है वो finally Black Panther 2 में अपना song दे सकती है रूमर चल रहे है ऐसे पर अभी confirmation नहीं आई है दैनोंसी के साथ Gamora का finally एक new look सामने आया यानि कि Zanda ने अपने official Instagram पर इसका look डाला है तो बहुत ये अच्छा लग रहा है Volume 3 का है ये look दैनोंसी के साथ Captain Marvel यानि कि हमारी ब्रीला अंसर ने एक image डाली थी Instagram पर जिसमें कि उनने female villain को revealed कर दिये आप खुद ही देख सकते हैं बहुत ही के साथ rumor चल ला है Ghost Rider का कि MCU में Ghost Rider की casting चल लगी है और ये character आपको feature में देखने को मिल सकता है पर अभी confirmation बिल्कुल भी नहीं आई है दैनोंसी के साथ Charlie Thornts जिसको आपने Mad Max movie में देखा होगा ये finally बात कर रही है MCU से कोई future character को लेके जो की MCU movie को प्ले करने वाली है दैनोंसी के साथ Andrew Girlfriend ने confirm कर दिया है कि उस Spider-Man का character दुबारा से प्ले करने वाले है और उन्हें उन्हें ये officially confirm कर रहा है और उसी के साथ एक new still image हमारे सामने आई है ये Wong की जिसमें की Wong कावी जादा परिशान लग रहे है तो यहाँ पे शायद मुझे लग रहा है ये ending का fighting का scene हो सकता है आपको एक है लगता है comment section में जरूर बताना दैनोसी के साथ rumor चल रहा है कि Billy Morphe finally end in the vast में आपको देखनों को मिलेंगे पर आज के दिन ये confirm हो गया है क्योंकि update को राना था पर आज वीडियो बना रहा हूँ तो आज के दिन ये confirm हो गया है दैनोसी के साथ casting करी गई है volume 3 में Quick Woody का जो की एक villain का character play करने वाले है volume 3 में ये भी confirm हो चुका है चलिए बात करते है थौर love and thunder से लेटिप तो finally walkari का character finally revealed कर दिया गया costume revealed कर दिया गया है जो की बहुत ही जाद अच्छी लग रही है दैनोसी के साथ Lady Thor का भी character revealed कर दिया गया है जिनका costume हो थोड़ा सारी चीजने दिखाई गया है और दैन आप notice करोगे कि हो थोड़ा बापिस आ रहा है पुराना वला अब ये कैसे possible है पता नहीं दैनोसी के साथ हमारे Thor का भी character revealed कर दिया गया है जिनका costume बहुत ही जादा कमाल का लग रहा है और उसी के साथ एक इनका alternate costume भी दिखाए गया है जो की golden armor है जो की बहुत जादा अच्छा लग रहा है और इनका helmet तो बहुत ही जादा प्यारा लग रहा है और उसी के साथ मुझे जहाँ पर थोड़ा doubt भी होता है क्योंकि बहुत सारी set images आई है और इन set images को देखके लगता है कि शाथ हमें थौर मुवी में थौर के variant देखने को मिल सकते है क्योंकि Spider-Man मुवी में हो चुका है Loki में हो चुका है थौर में भी हो चुका है और थौर में हुआ नहीं है क्योंकि बहुत सकते है